इस तरीके से भारत सरकार का जो पहला रिएक्शन आया ये फांसी की सजा के बाद, तो उसमें उन्होंने कहा कि हम शॉक्ड हैं इस खबर से।
जी। हम्म।
तो यह चीज यह इंगित करती है कि या तो सरकार को यह अंदेशा नहीं था कि इतनी बड़ी सजा हो जाएगी और इतनी जल्दी सुनवाई हो जाएगी, या फिर उनको ये लग रहा होगा कि जो हम कूटनीतिक प्रयास कर रहे हैं उसके कुछ सकारात्मक नतीजे आएंगे।
जी।
देखें, इसमें एक तो ये चीज है कि जिस तरीके से भारत सरकार का जो पहला रिएक्शन आया ये फांसी की सजा के बाद, तो उसमें उन्होंने कहा कि हम शॉक्ड हैं इस खबर से।
जी। हम्म।
तो यह चीज यह इंगित करती है कि या तो सरकार को यह अंदेशा नहीं था कि इतनी बड़ी सजा हो जाएगी और इतनी जल्दी सुनवाई हो जाएगी, या फिर उनको ये लग रहा होगा कि जो हम कूटनीतिक प्रयास कर रहे हैं उसके कुछ सकारात्मक नतीजे आएंगे।
जी।
और मैं जो दूसरा हिस्सा है आपका कि इस पर चर्चा क्यों नहीं हुई, अब आप बेहतर समझेंगे कि जिस तरीके से हमारा मीडिया का पूरा वातावरण है हमारे देश में, तो आप जब तक या तो सरकार की तरफ से ना हो या फिर मीडिया उसमें बढ़ चढ़ के आगे सक्रियता ना दिखाए, तब तक तो हम अपने देश के ही मसले नहीं जान पाते हैं।
जी। जी।
ये तो फिर भी मसला जो है सात समंदर पार का है।
वाह। जी।
तो एक तो मैं इसके लिए दोष दूंगा मीडिया को।
हम्म।
और मैं देखिए इसमें एक चीज ये कहूंगा कि जरूरी नहीं है कि, और ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि सरकार अपने स्तर पे जो भी काम कर रही थी, कोशिश कर रही थी, उसके बारे में वह हमें जानकारी दे, इसकी कोई जरूरत नहीं होती, क्योंकि कूटनीतिक मसला है, सब कुछ कई बातचीत के कई दौर चल चले होंगे और चलेंगे आगे, तो हमें उस उस पूरे डिटेल्स को जानने की कोई जरूरत नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं यह जरूर कहूंगा कि जब यह मसला, ये अगस्त में गिरफ्तारी हुई थी पिछले साल, और दिसंबर में यह मसला आया, पार्लियामेंट में सवाल पूछे गए इस पर, तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने, जिन पर कि विदेशों में जो भारतीय हैं उनकी रक्षा की एक जिम्मेदारी है, उन्होंने यह आश्वस्त किया था संसद को और देश को कि भारत सरकार की तरफ से हर संभव प्रयत्न किए जाएंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि आ, कोशिशें हुई हुई हुई, हुई होंगी, जरूर हुई होंगी, लेकिन इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी या थोड़ा सा आगाह रखना चाहिए था अपने देश के लोगों को।
हम्म। जी। हम्म।
और आ, फिर भी एक थोड़ी सी अच्छी बात यह हुई है कि अभी विदेश मंत्री ने उनके जो आठ जो पूर्व नौसैनिक अधिकारी कतर में बंद हैं, उनके परिजनों से मुलाकात की है और उनको भरोसा दिलाया है कि आप भारत सरकार सक्रिय।
जी।
मुझे लगता है कि देखिए, परिजनों पर तो आप समझ सकते हैं कि गिरफ्तारी ही अपने अपने आप में एक बड़ी पहाड़ टूटने जैसा मसला रहा होगा और अब तो ये यहाँ तक बात आ गई। मुझे लगता है कि परिजनों को लगा होगा कि आ, सरकार जो है कर ही रही है तो हमें क्या क्या जरूरत है इसको जो है मीडिया मैटर बनाने की।
हाइप
एक तो शायद उन्होंने ये सोचा होगा, या उन्होंने भी यह सोचा होगा कि थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, कुछ हो जाए कुछ हो जाए। देखिए, जो पीड़ित होता है, जो भुक्तभोगी होता है, उसकी मना स्थिति जो होती है वो आपकी हमारी तरह नहीं होगी। वो वो अपने तरीके से सोचेगा। उसके उसके लिए सिर्फ एकमात्र प्राथमिकता यह है कि किसी तरीके से वो वापिस आ जाए, हाँ, वो चाहे जिस तरीके से।
बचा जाए।
तो मुझे लगता है कि उन्होंने सरकार पर भरोसा किया होगा कि सरकार करेगी। और अभी भी मैं कहूंगा, और ये अच्छी बात मैं मानता हूं कि उनके जो बयान है या उनकी जो उनका जो रिएक्शन है बहुत सधा हुआ है, बहुत संतुलित है और यह अपने आप में अच्छी बात है।
जी।
वो वो अपनी व्यग्रता, अपनी उत्तेजना को प्रदर्शित नहीं कर रहे हैं। जहां तक भारत की बात है तो आप अभी पाकिस्तान के साथ जो कुलभूषण जाधव का मसला चल रहा है, पहले सरबजीत का मसला था, और भारत पाकिस्तान के बीच में तो ये बीच बीच में होता रहा है।
बिल्कुल।
एक मसला आया था जो इटली के दो सैनिकों ने, नौसैनिकों ने हमारे मछुआरों को केरल समुद्र तट के पास जो है गोली मार दी थी, कई सारे मछुआरों की हत्या हुई थी, तो उनको गिरफ्तार किया गया था और उन पर मुकदमा चला।
बिल्कुल।
लेकिन फिर दोनों सरकारों की बातचीत के बाद उनको कम मुआवजा देकर, और ये लोग फिर भी कुछ समय जेल में रहे थे यहाँ, और फिर उस मामले को बरी किया गया।
जी।
एक बहुत बड़ा मसला है जिसमें आपको याद होगा, वो हमारे देश की आ, हमारे देश के इतिहास की सबसे बड़ी सनसनीखेज घटना थी, जब एक जहाज बेल्जियम से आता है और बुल्गारिया से या बेल्जियम से, और पुरुलिया में आके वो आर्म ड्रॉप करता है और उस जहाज को इंटरसेप्ट किया गया, पकड़ा गया, वहां लोग पकड़े गए।
जी। जी। करता।
एक तो वो एयरपोर्ट से निकल के भाग गया, जिसमें एक बड़े नेता का भी नाम आया था कि उनकी गाड़ी से उनको नेपाल तक छोड़ा गया, लेकिन एक बंदा फंस गया था यहाँ पे, वो ब्रिटिश नागरिक था और वह एक तरीके से डबल एजेंट का काम करता था और हथियारों का बिजनेसमैन भी था।
हम्म। जी।
तो उसको टोनी ब्लेयर के और वाजपेयी गवर्नमेंट के टाइम में दोनों देशों के बीच में समझौता हुआ, तो उसको छोड़ छोड़ा गया था। उतनी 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 बड़ी घटना हुई। तो ऐसे कई मसले आते हैं। आपने ये आपको याद दिला दूं, छब्बीस इलेवन जो हुआ था बंबई में, जो आतंकी हमला हुआ था, उसमें जो वो था हेडली या समथिंग, वो वो हाँ, वो आईएसआई का भी एजेंट था, वो सीआईए का भी एजेंट था।
नहीं, बिल्कुल। हाँ, हेडली। हम्म।
तो उसको अमेरिकियों ने गिरफ्तार किया, लेकिन उन्होंने भारत को कहा कि आप हमारे यहाँ आइए, पूछताछ करिए, हम पूरा हेल्प करेंगे आपकी, लेकिन हम आपको इसको नहीं दे सकते।
हम्म।
तो इस तरीके के मसले कई सारे आते रहते हैं। अभी आपने देखा होगा कि ईरान के ईरान में बंद छह अमेरिकियों को और अमेरिका में बंद छह ईरानियों को छोड़ा गया है और कुछ पैसे का भी लेन देन हुआ है, जो ईरान का पैसा था, ब्लॉक था सिक्स बिलियन डॉलर का, वो हुआ।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस तरीके की चीजें होती रहती हैं और प्रत्यार्पण की संधियां हैं एक दूसरे के अपराधियों को वो करने की।
हम्म।
अगर आपके देश में कोई व्यक्ति सजा याफ्ता है और उसके देश में हमारा कोई बंदा जो है सजा याफ्ता है, तो उसकी अदला बदली का भी समझौता है, जो 2015 में कतर के साथ भी हमारा हमने किया हुआ है कि अगर कोई कतरी, जी 2015 में हुआ था इसी सरकार के दौरान, तो उसमें यह है कि अगर कतर में कोई भारतीय किसी मसले में फंस है, गिरफ्तार है, अपराध सिद्ध हो गया है, जेल में है, और यहाँ पर कतरी कोई नागरिक के साथ ऐसा ही हुआ है, तो एक दूसरे के साथ अदला बदली हो जाएगी, एक्सचेंज का वो हमारा मुआहदा है उनके साथ।
हम्म। अच्छा, कतर के साथ है। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अब यह जो मसला है इसमें कतर की सरकार की तरफ से आ, कोई आधिकारिक रूप से पूरी डिटेलिंग नहीं दी गई है, सार्वजनिक कोई डिटेलिंग उन्होंने नहीं दी है।
हम्म। हम्म। नहीं, नहीं।
उन्होंने सिर्फ ये बताया कि ये एक फॉरेन कंट्री के लिए हमारे यहाँ जो सबमरीन वो लोग, ये ये जो आठ अधिकारी हैं, पूर्व अधिकारी हमारे, इसमें कुछ बड़े सम्मानित हैं, उनको मेडल वगैरह मिले हुए हैं, ये कोई सामान्य अधिकारी नहीं है, बड़े।
जी। जी। जी।
तो ये लोग ओमान के एक कॉन्ट्रैक्टर के लिए काम करते थे और वह कंपनी जो है कतर में एक पनडुब्बी उनके उनके डिफेंस सिस्टम में पनडुब्बी शामिल करने के प्रोसेस में लगी हुई है, उसको ठेका मिला हुआ उस कंपनी का, जिसके लिए ये लोग काम कर रहे थे।
काम करते थे। हम्म।
मीडिया रिपोर्ट्स में और बहुत सारे जगहों से जो बातें आई कि कतर ने जिसको फॉरेन कंट्री कहा है वह इजराइल है।
जी। हाँ।
और आप समझ सकते हैं कि अब तो खासकर जब ये गाजा वाला मसला हुआ है तो और भी ये बात ये ये
घटना हुआ है। बिल्कुल।
आयाम जो है काफी गंभीर हो जाता है। और पहले भी अगर इजराइल का नाम आ जाए और एक अरबी मुल्क है तो मसला थोड़ा उलझ जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो हमारे पास यह जानने का पूरा अभी तक कोई यह जरिया नहीं है, हमारे पास कोई पुख्ता जानकारी नहीं है कि एक्चुअली आरोप क्या है, एक्चुअली इन्होंने क्या अपराध किए हैं और वह वह देश कौन सा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसे मसलों पे देशों की जो नीति होती है वो ये होती है कि एक मिनट के लिए हम मान लें कि आरोप सही है, मान लीजिए, तो, तो किसी भी स्थिति में इजराइल जो है इस बात को स्वीकार नहीं करेगा कि ये लोग हमारे लिए काम कर।
जी। हम्म। हम्म। हमारे लिए
हाँ, और यह एक ऐसे मौके पर यह मसला आया है जब हम ऑलरेडी एक दूसरे कूटनीतिक मसले में उलझे हुए हैं जो कनाडा का मसला है,
हम्म। मसला बिल्कुल।
और एक और मसला जो थोड़े दिन के बाद आएगा और मुझे बड़ी अजीब सी बात लगती है कि एक आध जगह के अलावा उस पर ज्यादा बात चर्चा नहीं हुई है, और कुछ समय बाद शायद आप ही ये सवाल फिर पूछेंगे कि तब हमने क्यों बात नहीं की।
हम्म। हम्म। जी।
भूटान और चीन के बीच उनके आपस में जो सीमा विवाद है उसको लेके बातचीत अंतिम दौर में है, और चीन ने कहा है कि कुछ दावे हम छोड़ देंगे और आप हमको डोकलाम का प्लेटू जो पठार है वो दे दीजिए।
हम्म। जी। हम्म।
और डोकलाम का पठार अगर चीन को भूटान ने दे दिया तो आप समझिए कि जो हमारा सिलीगुड़ी कॉरिडोर है जिससे नॉर्थ ईस्ट और मेनलैंड इंडिया जुड़ता है, वो 22 किलोमीटर से लेके 160 किलोमीटर का जो गलियारा है, उस गलियारे के ठीक ऊपर जो है चीन की आ, वो हो जाएगी उपस्थित।
हम्म। हम्म। जी। कब्जेदारी कब्जेदारी होगी। जी।
जी, तो इस तरीके अभी आपने देखा कि भूटान के राजा भी आए थे,
हम्म।
बातचीत उसमें भी काफी सहयोग की बात हुई है, तो जरूर ये मसला भी आया होगा।
हम्म।
तो अभी कूटनीतिक स्तर पे हमारे पास कुछ अच्छे अच्छी बड़ी गंभीर चुनौतियां हैं। एक तो हमें अभी बिल्कुल ही निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि यह पहला स्टेज है, तो अभी पूरा अपील प्रोसेस बाकी है।
जी। जी।
अभी ये मसला जो है कतर के शेख तक जाएगा कि जो वो माफी उफी की बात होती है, तो अभी अभी हमारे पास एक अच्छा खासा समय है।
हम्म। बात होती है। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज मुझे लगता है कि अब मुझे अब अगेन हम कहें कि ये इतना ऐसा मसला है कि हमें कभी इसकी ढंग से जानकारी नहीं हो पाएगी, कोई बरसों बाद किताब लिखेगा कोई ब्यूरोक्रेट या डिप्लोमेट, तो तो मुझे लगता है कि भा, भारत सरकार को इस मसले में अब अब हमारे पास कूटनीति के अलावा कोई उपाय नहीं है।
हम्म। हम्म, तब ठीक बात। फर्स्ट हैंड जो किताबें लिखी जाती हैं। जी। हम्म।
और एक अच्छी बात क्या है, कतर उस इलाके में अगर आप इजराइल को छोड़ दें तो अमेरिका का सबसे करीबी है,
हम्म। जी। करीबी, बिल्कुल।
और हम हमारी भी अमेरिका के साथ निकटता है। अभी अमेरिका के रक्षा अभी रक्षा सचिव और विदेश सचिव आ रहे हैं कल इंडिया में, जो जो डायलॉग होता है हमारा उनके दो मंत्रियों का और हमारे दो मंत्रियों का।
कतर के साथ भी निकटता है। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
उसके बाद इजराइल से हमारे संबंध हैं, तो हम इजराइल से यह दरियाफ्त कर सकते हैं, मतलब भारत सरकार अपने स्तर पे, अगेन मैं कहूंगा कि जरूरी नहीं कि हमें बताए कि भाई ये क्या मसला है, तुम तुम अपना अपना पक्ष हमें बताओ।
हम्म, ताल्लुक। हम्म। बताएं ठीक। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज कि यह ओमानी कंपनी के लिए काम कर रहे थे जो ये अधिकारी हैं, और ओमान के साथ भी हमारे अच्छे रिश्ते हैं, तो हम हम उसका भी एक इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
रही बात कतर की, तो आप ये समझें कि कतर के लिए भारत और भारत के लिए कतर बहुत महत्वपूर्ण देश हैं एक दूसरे के लिए।
जी। हम्म। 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 बिल्कुल।
जैसे आपने बताया कि बहुत सारे लोग काम करते हैं, वो संख्या करीब करीब सात लाख से ज्यादा है, और वो लोग जो कमा के पैसा भेजते हैं हमारे देश में, वह जो बाहर से हमारे लोग जो काम करते हैं और पैसे घर भेजते हैं, उसमें डेढ़ परसेंट का योगदान है वहां के लोगों।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 योजना।
दूसरे, वे लोग Qatar की अर्थव्यवस्था को, वहां के समाज को, वहां के रहन सहन के स्तर को बढ़ाने में, बेहतर करने में अपना श्रम दे रहे हैं।
जी।
और इस बात को न सिर्फ Qatar बल्कि सारे अरब मुल्क जो हैं इस बात को स्वीकार करते हैं, बल्कि दूसरे देश भी करते हैं, मसलन अमेरिका भी करता है कि भारतीय जिस तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहा है।
जी। हम्म।
तो एक मसला यह है, जितना हम एलएनजी लेते हैं, लिक्विफाइड नेचुरल गैस लेते हैं, प्राकृतिक गैस खरीदते हैं, उसका आधा से अधिक जो है हम Qatar से खरीदते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और Qatar का हम, Qatar जो एक्सपोर्ट करता है, हम उसके चौथे बड़े पार्टनर हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और Qatar जिन लोगों से इंपोर्ट करता है उसमें हमारा नंबर तीसरा है।
हम्म।
भले वो वो वॉल्यूम कम है, हम एक दो अरब डॉलर का सामान भेजते हैं, लेकिन वो उनके लिए वॉल्यूम ज्यादा हो जाता है क्योंकि Qatar एक बहुत छोटा सा देश।
जी। ज्यादा। छोटा देश है।
तो आप और Qatar से हमारे टेंशन का कोई दूर दूर तक आपको कारण नहीं दिखता है।
नहीं।
और एक चीज और मैं आपको कहूं कि उसके गैस के अलावा भी हम लोग बहुत कुछ लेते हैं, करीब सत्रह अठारह बिलियन डॉलर का हमारा इंपोर्ट है Qatar से।
हम्म। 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 जी।
उसके अलावा हमारे देश के आठ बड़े शहरों से हर दिन एक फ्लाइट जो फ्लाइट जो है, हर दिन की फ्लाइट आपको मिलेगी दोहा के लिए, Qatar के लिए।
हम्म। जी। जोखा। जी।
और इसमें तीन एयरलाइंस इन्वॉल्व हैं, जिसमें कि दो एयरलाइन इंडियन है और एक Qatar एयरलाइंस है।
हम्म। हम्म। जी।
तो वो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा वॉल्यूम है कि आठ एयरपोर्ट से रोज जहाज जा रही, हवाई जहाज जा रहा है।
रोज रोज एक हवाई जहाज, जी बिल्कुल।
और दोहा जो है, एक लाइन और जोड़ दूं कि दोहा जो है दुबई की तरह, शारजाह की तरह एक इंटरनेशनल सिटी है, वो हब है।
तो अग, जी। हाँ। हम्म। सिटी, बिल्कुल लगातार।
आपको यूरोप जाना है तो दोहा से होकर जाना पड़ेगा, रसिया जाना है तो दोहा होकर जाना पड़ेगा, ये सारी चीजें।
जी।
तो हम बहुत एक कंफर्टेबल सिचुएशन में है जहां तक रिहाई का मसला है। यह नहीं कह सकता हूं कि भारत सरकार या भारतीय जनता पार्टी इस, इस तरीके से सोच रही होगी। मैं, मैं या मेरे पास कोई आधार नहीं है ये स्पेकुलेट करने का।
हम्म। जी।
लेकिन आप, हम, देश के लोग, खासकर जो उन पूर्व अधिकारियों के जो परिजन हैं, वे तो यही चाहेंगे कि जितना जल्दी मसला हो जाए, जितना जल्दी हो सके।
जी। हम्म। जल्दी बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन ये सब कुछ मुझे नहीं लगता कि Modi सरकार के पास कोई जादू की छड़ी होगी जिससे कि मसला बहुत आसानी से सुलझ जाएगा।
हम्म। जी।
यह इस पर डिपेंड करता है कि वे आरोप कितने गंभीर हैं और उसके उ, उनको लेके Qatar कितना सख्त है। क्योंकि हम सिर्फ इन वजहों से नहीं सोच सकते कि आपने ये होना होता तो एक फोन जाता और भाई छोड़ दो, ये तो बड़े-बड़े लोगों में नहीं होता।
हम्म। हम्म।
खुद जैसे मैंने बताया कि जब टोनी ब्लेयर ने पुरुलिया कांड के मुख्य अभियुक्त, अभियुक्त को छुड़वाया था, उसमें भी एक प्रोसेस लगा था, समय लगा था।
जी। जी।
तो मुझे लगता है कि समय लगेगा और यह डिपेंड करता है कि Qatar के पास क्या सबूत हैं और कतर इसको कितनी गंभीरता से लेता है। और एक ये जो गाजा वाला नया सिचुएशन जो पैदा हुआ है, अगर ऐसे समय में कतर, आपको याद होगा कि कतर पहला देश था जिसने तेल प्रोड्यूसर देशों का आह्वान किया था कि इजराइल का तेल गैस बंद करो, तो वह ऐसे समय में अगर इस तरीके का अगर कोई जेस्चर दिखाने की कोशिश करता है तो हो सकता है कि उनके अपने लोगों में गलत संदेश जाए।
बिल्कुल। हम्म। बंद। बिल्कुल। हम्म।
तो कतर इस, कतर के शेख इसका भी ध्यान रखेंगे।
हम्म।
बाकी उम्मीद पर दुनिया काम है थोड़ा सा हमको, लेकिन भारत सरकार की कूटनीतिक क्षमता कितनी होगी इस पर पूरा मसला डिपेंड करेगा, न कि भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री Modi की लोकप्रियता क्या है।
जी। जी।
यह हमारी कूटनीतिक क्षमता पर निर्भर करेगा। और मुझे यह कहते हुए थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है कि कुछ समय से भारतीय कूटनीति जो है बहुत अच्छा करते हुए नहीं दिख रही है।
हम्म। जी। जी। जनज्वार जनता की मीडिया।